खालो दोस्तों नमस्कार स्वागत आप सभी लोगों का स्टरी स्टरी आईक्यू के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं मैं शुबम सर्था लिया एक और विशेप एक और टॉपिक पर बात करने के लिए दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेस्बुक ये टेलिग्राम के मात्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझे से यहाँ पर फूट जिस विशेपे हम बात करने वाले हैं, वो दरसल संबंदित है हिंदोस्तान के अंदर एक बहुत ही important mode of traveling भारतिये railways या Indian railways जिसे कहा जाता है हम बात करने वाले हैं कि क्या वज़े हैं कि आए दिन ट्रेन जो है वो पट्रियों से उतर जाती है दोस्तों, derailment of train एक ऐसी problem है कैसा phenomenon है जो आए दिन हिंदोस्तान में देखने को मिलता है तो हम इस lecture में जानने की कोशिश करेंगे उन सभी कारणों को जिनकी वज़े से एक train जो है वो पट्री से उतरती है अगर आप तैयारी कर रहे हैं civil services की तो studyiq.com या studyiq की app पर आप अपने लिए बहतरीन smart courses प्राप्त कर सेखें दो दिन पहले यानि के 13 जन्वरी जब हिंदोस्तान के अंदर नौर्थ इंडिया में लोडी का पर्व मनाया जा रहा था उसी दोरान एक खबर सामने आई बीका नेर गुहाटी express जो है वो पट्री से उतर गई जिसमें करीब नो लोग जो है उनकी जान चली गई पर ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हुआ है रेगुलर फिनॉमिना जैसा हो गया है कि कही ना कहीं देश के किसी कोने में ट्रेन जो है वो पट्री से उतर जाती इस हाथसे में करीब नो लोगों की जान चली गई चालिस लोग इस हाथसे में खायल हो गए जब बीकानेर घुवाटी एक्सप्रेस की बारा बोगियां या बारा कोचिस हो है वो वेस्ट बंगाल के जलपाई गुडी जिले के पास पट्री से उतर तो काफी बड़ा भाथसा ये एक हुआ है जिसमें करीब नो लोगों की जान चली गई है और चालिस लोग जो है वो खायल हुए जब इस हाथसे की शुरुवाती जांच करी गई क्या कारन था इस रेल गाड़ी का पट्री से उतरने का तो उसमें ये पाया गया कि इस ट्रेन के इंजन में चार ट्रेक्शन मोटर्स लगे हुए थे जिसमें से एक ट्रेक्शन मोटर में कुछ तकनीकी खराबी आ गई एक ट्रेक्शन मोटर जो है वो मालफंक्शन हो गया जिस कारण से लोको पाइलेट या इस ट्रेन को जो चला रहे थे ट्राइवर उनकी द्वारा एमर्जंसी ब्रेक लगाई गई क्योंकि एक तम से जो ट्रेक्शन मोटर है, अगर जब उसमें खराबी आई तो लोको पाइलेट को एक एकशा एक एमर्जंसी ब्रेक्स लगाने पड़े और एमर्जंसी ब्रेक्स लगाने के कारण ही यह 12 डिबबे जो है वो पत्री से उतरे और साथ ही साथ दो कोचीज ऐसी थी जो आपस में टकराई और एक दुसरे के ऊपर आ गई यानि कि बिल्कुल एक बड़ा हाथसा इसको कहा जा रहा है क्योंकि 24 टोटल डिब्बे थे जिसमें 12 डिब्बे पटरी से उतर गे और दो डिब्बे ऐसे थे जो आपस में टकरा कर गए एक डिब्बा दुसरे के ऊपर आ गया कुछ इस प्रकार का दरिश्य आपने जरूर न्यूस चैनल पे न्यूस पेपर में या इंटरनेट पे कहीं न कहीं देखा होगा और इस तरीके के हाथ से काफी बार हिंदोस्तान में पहले भी हो जोगी ट्रेंस का पटरी से उतरना क्या वज़े है कि one of the most important means of transport हिंदोस्तान के अंदर भारती रेल जो है वो क्या महत्व रखती है ये शायद बताने की जरूरत नहीं क्या वज़े है कि आये दिन इस प्रकार के हाथ से हमें देखने को मिलते हैं क्यूँ पट्रियों से ट्रेंस वह उतर जाती है वाइडू इस ट्रेंस डिरेल इसके बारे में थोड़ी सी बात करें आप जानते हैं railway इस तरीके से highway, airway, waterway airway यानि के हवा के माध्यम से travel किया जाता है waterway, highway, roadway roadway यानि के सडक के माध्यम से road और way waterway यानि के पानी के माध्यम से उसी तरीके से railway का अर्थ है कि जो way है जो रास्ता है वो दो rails के उपर से होकर के गुजरता है इस तरीके की दो rails बिची होती है जिनके ऊपर से train गुजरती है इसको railway कहा जाता है क्यूंकि train को चलने के लिए सिरफ और सिरफ ये दो rails मौजूद है बहुत बार ऐसा होता है कि train के पहिये जो है वो इस rail से बोड़ा सा हट जाते है जिसे train को पट्री से उतरना कहते है या derailment जिसको कहा जाता है जब भी इन rails पे चलने वाला वाहन जिया train अपने इन rails से बाहर आ जाती है उनके wheels जो है वो इन rails से बाहर हो जाते है उसे derailment कहा जाता है इस प्रकार की derailment जो है वो हो जाती है यानि कि पूरा का पूरा जो एक इंजन समेथ train है वो इस rail पे चलने के बजाए यहां से हलकी से हट जाती है जिससे एक बड़ा हाथसा हो जाती है छोटी बड़ी derailments होती रहती है साथ तर ऐसा होता है कि कोई बहुत बड़ी कैयोल्टीज derailments पर नहीं होती है बट इवन दो अगर मामूली सी भी derailment होती है उससे भी railway की working में disruption आती है और अगर इस तरीके का हाथसा आमें देखने को मिला है अगर इस तरीके की एक बड़ा हाथसा होता है तो उसमें लोगों की जान जो है वो चली जाने इस वजहां से derailment जो है वो railways के लिए किसी बुरे ख्वाब किसी night pair से कम नहीं derailment बहुत सारे कारणों से होती है इट कैन आइदर बी due to collision मान लीजिए trains आ रही आगे से कोई दूसरा वाहन आ गया कोई गाड़ी आ गई या कोई दूसरी train इसके रास्ते में आ गई जिसके साथ को लीजिन से या कोई बहुत बड़ा object कोई बहुत बड़ा truck आदी train के रास्ते में आ गया उससे टकरा करके derailment हो सकती है mechanical failure हो सकता है broken rails या defective wheels बहुत सारे कारण है जो train से पट्री train के पट्री से उतरने के पीछे हो सकती है इसमें कुछ जो most common reasons बनते है derailment के वो मैं आप तक पहुंच आ रहा हूँ सबसे एक one of the most common reasons जो काफी बार देखा गया है train से उतरने के पीछे को होती है train की पट्रीं पे लगी हुई fish plates लोहे की पट्रियों को connect करने के लिए उनके ऊपर nuts और bolts के माध्यम से fish plates रहे वो लगाई जाती है train की पट्री के sections को जोडने के लिए nuts और bolts की मदद से पट्रियों के उपर इस तरीके की ये जो लोहे का piece आप देख रहे हैं जिसके उपर ये nuts और bolts tight किये गए है इसको कहा जाता है fish plate क्योंकि इस तरीके के लोहे के rails के उपर पूरा का पूरा track बनाया जाता है इनकी मदद से तो हर थोड़े distance पे ये joints मौजूद होते हैं जिनको इस तरीके की fish plate से जोड़ा जाता है बहुत बार ये fish plates अगर सही ढंग से tight ना हो तो ये एक बड़ा कारण बनता है train derailment का समय समय पर इनकी repairing इनकी मरम्मत होती है इनको चेक किया जाता है कि कहीं fish plate का कोई nut ball loose तो नहीं है क्योंकि अगर हलका सा भी loose हुआ कोई भी nut ball तो जैसे ही तेज रफतार 1000 टन वजनी train यहां इस loose fish plate के उपर से गुजरेगी एक बड़ा हादसा हो सकता है derailment हो सकती है तो fish plate एक बड़ा कारण बनता है उसके अलावा जो दूसरा major reason है वो है emergency brake जो कारण बना इस train हादसे जिसके हम बात कर रहे है अभीका निर घुवाटी express हादसे में जो कारण बना वो था emergency brakes जब भी train त्रेज रफतार से चल रही होती है और आयका एक अगर उसके brakes लगा दिये जाए तो क्यूंकि लोहे की पट्री पे लोहे के पहियों के साथ train चल रही होती है बहुत ज़ादा friction पैदा होती है और इस friction के कारण जो train का पहिया है वो track से हट सकता है इस कारण से derailment हो सकती है यही इस हाथसे का मुख्य कारण बना क्योंकि जैसे ही traction motor में अपने की खराबी आई लोको पाइलिट ने एक आएक देख लगाई और यह बड़ा हाथसा हो गया इसके अलावा trains की speed भी कई बार कारण बनती है derailment का अगर train बहुत ज़ादा तेजी से एक ऐसे track से गुजरती है जो यहां तो curved track है यहां जहां पर जमीन थोड़ी उबड़ खाबड़ हो सकती है यहां किसी pull के उपर से train गुजर रही है और वहां पर train की speed जो है वो limited रखी जाती है एक speed limit रखी जाती है लेकिन अगर कभी ऐसी किसी situation में train काफी तेजी से जा रही हो तो वो भी एक बड़ा कारण बन सकता है derailment का क्योंकि हिंदोस्तान के अंदर बहुत सारे tracks railway tracks ऐसे हैं जो काफी पुराने हैं और अगर किसी पुराने track पर मरम्मत ना हुई हो और वहां से बहुत तेजी से train गुजरे तो वहां भी derailment का खत्रा बन सा इसके अलावा एक और बड़ा कारण है आपने देखा होगा train जो है वो अपने rails बदलती है अपना track जो है वो change करती है train के track को change करना loco pilot के हाथ में नहीं होता ऐसा नहीं है कि जो train को चला रहे हैं इंजन में बैट करके वो अपनी मरजी से track change कर सकते है train के track को change करने के लिए mechanical installations की जाती है जिस पे train को चलाने वाले loco pilot का कोई भी control नहीं होता इसके लिए विशेश तोर पर railway द्वारा कुछ लोगों को किया जाता है जिने point man कहा जाता है एक mechanical installation होती है mechanical liver लगाया जाता है जिसको pull या push करके train को एक track से दूसरे track पे लह जाया जाता है इसकी मदद से train को guide किया जाता है इस तरीके के mechanism आपने देखा होगा पहले इसके लिए यह पूरा का पूरा का मैनूली किया जाता था point man appoint किया जाता है लेकिन अब इस तरीके की motors की मदद से ऐसा किया जाता है यह दो tracks आ रही यह दो tracks तो है इनके mechanical moment से train का रास्ता बद़ दिया जाता है मानलीज यह train यहां से आ रही है अगर यह track यहां पर जुड़ा है तो यह train इस रूट पर चली जाएगी यहां फिर अगर यह track यहां से connected नहीं है तो train जो है वो बिल्कुल सीथी निकल जाएगी इस mechanical system में अगर तकनीकी खराबी आ जाए यानि कि यह जो gap है इसमें एक एक centimeter matter करेगा अगर किसी technical fault के कारण यह gap अपने निर्धारित दूरी से एक centimeter भी इदर या उदर होता है तो एक बड़े हाथसे का कारण बन से तो यह जो mechanical installations है जिनकी मदद से train के track को change किया जाता है अगर वो सही डंग से काम ना करें तो वो भी derailment का एक बड़ा कारण बन क्योंकि जब तेज गती में तेज रफतार से train का track change होगा तो किसी भी गलती की गुझाईश वहाँ नहीं होती है इस वजह से यह mechanical installations भी एक कारण है इसके अलावा जो train के पहिये हैं क्योंकि सबसे important part है अगर train को चलाना है तो उन train के पहिये उनका regular basis पर repair बहुत जरूरी है उनकी मरमत समय समय पर की जानी चाहिए क्योंकि वो लोहे के पहिये हैं अगर उनकी समय समय पर मरमत नहीं की जाएगी तो वो लोहे के पहिये जाम हो सकते हैं और अगर कभी पूरी की पूरी train में एक भी pair of wheels जो है पहिये जो है अगर वो jam हो जाते हैं तो एक बहुत खतरनाक consequences का हो सकता है a jammed whale can be very dangerous क्यूंकि प्रतेक बोगी में चार pairs of wheels लगे होते हैं अगर उन में से किसी एक में भी jam होने जैसी समस्य से आ जाए तो पूरे के पूरे train के momentum को बिगाड़ सकते हैं और ultimately उससे derailment जैसा हाथसा हो सकता है तो ये कुछ common कारण है जो पिछले कुछ समय में देखे गए हैं जिनकी वचा से train जो है वो पटरी से उतर जाती है हम इसके बारे में बात कर रहे थे क्यूंकि हाल ही में एक train हाथसा हुआ है जिसमें train पटरी से उतरी और 9 लोगों की उसमें तान से आई होप हमको ये पूरा का पूरा आर्टिकल समझ में आया होगा कैसे डिरिल्मेंट क्यूं होती है क्यूं train पटरी से उतर है दोस्तों अगर आप तैयारी कर रहे हैं civil services के UPSC के लिए आप प्रेपेर कर रहे है studyiq.com ये studyiq की app पर आपके लिए बहतर इन smart courses definitely in courses बें डूल करें और अपनी preparation को बहतर बढ़ें Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care जै हिल्द